हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका sociology classes के हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम देखने वाले हैं संरचना एवं प्रकार से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। तो आइए देखते हैं कि सबसे पहले सामाजिक संरचना की अवधारणा का प्रयोग किसने किया है? सीमेल ने, हर्बर्ट स्पेंसर ने, मैकाइवर एवं पेज ने या जॉनसन ने? तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वह हर्बर्ट स्पेंसर हो जाएगा। संरचनावाद किससे से आधार बिंदु मानकर सामाजिक विश्लेषण पर बल देता है? सामाजिक व्यवस्था को, सामाजिक संस्कृति को, सामाजिक संरचना को या सामाजिक रचना को? तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, सामाजिक संरचना को आधार मानकर संरचनावाद विश्लेषण करता है। अगला, संरचनावाद के केंद्र बिंदु में सामाजिक संरचना का सूत्रपात किसके द्वारा होता है? मानव के क्रियाकलापों द्वारा, मानवीय क्रिया प्रणालियों से अंतःक्रिया के कारण या मानवीय अंतःक्रिया के परिणाम स्वरूप विकसित सामाजिक संबंध। तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, मानवीय अंतःक्रिया के परिणाम स्वरूप विकसित सामाजिक संबंध से सामाजिक संरचना का सूत्रपात होता है। संरचनाकरण की अवधारणा किस परिप्रेक्ष्य से संबंधित है? तो संरचनाकरण की अवधारणा जो सामान्यतः है जीवशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य से लिया गया था। हर्बर्ट स्पेंसर ने जो है उद्विकासी प्रक्रिया के कहा, जिस प्रकार उनका उद्विकास हुआ था, उनका एक संरचना एक दूसरे से जुड़ी हुई है, उसी शरीर की संरचना एक दूसरे से जुड़ी हुई है, उसी तरह समाज की संरचना भी एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। अगला, सामाजिक संरचना को समझने हेतु किसका ज्ञान होना आवश्यक है? नियमों का, कार्यप्रणालियों का, निर्माणक तत्वों का या सभी का? तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, सभी का। नियम, कार्यप्रणाली एवं नियम तत्वों एवं अंगों को जानना आवश्यक है, तभी संरचना को समझ सकेंगे। अगला है, किसका विचार है कि सामाजिक इकाइयों की क्रमबद्धता उनकी पारस्परिक निर्भरता में उत्पन्न व्यवस्था को सामाजिक संरचना कहते हैं? पार्सन्स, ब्राउन, मर्टन या जॉनसन? तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा सी हो जाएगा, मर्टन। मर्टन के अनुसार सामाजिक इकाई की क्रमबद्धता और उनकी पारस्परिक निर्भरता में उत्पन्न व्यवस्था को सामाजिक संरचना कहा। अगला, रेडक्लिफ ब्राउन के अनुसार समाज की कौन सी इकाई इसके सदस्यों के व्यवहार के अनुरूप लाती है? सीमित संस्था, समूह, समुदाय। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो संस्था होता है उस संस्था के नियम कानून के अनुसार सभी सदस्यों को एक समान व्यवहार करना पड़ता है। अगला, किसी वस्तु की संरचना से तात्पर्य उसके भागों में सापेक्षिक रूप से पाए जाने वाले अस्थायी अंतर संबंधित होता है, यह कथन किसका है? जिन्सबर्ग, मैनहीम, स्मेल्सर, जॉनसन। तो जॉनसन का कथन है कि किसी वस्तु की संरचना से तात्पर्य हमारा उसके भागों से अर्थात पार्ट से है जो सापेक्षिक रूप से पाए जाने वाले अस्थायी अंतर संबंधित अर्थात एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं। अगला, रेडक्लिफ ब्राउन के अनुसार संरचना के आवश्यक तत्व हैं समूह व संबंध, विभेदीकरण व संस्करण, संस्थाएँ, हित व मूल्य या सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ब्राउन के अनुसार सभी संरचना के आवश्यक तत्व हैं।
अगला है, रेडक्लिफ ब्राउन ने सामाजिक संरचना के तत्वों में डैश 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 को महत्वपूर्ण स्थान दिया है, संबंध को, संस्कार को, संस्कृति को या दोनों को। ए और बी दोनों को। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, संबंध और संस्कार को महत्वपूर्ण स्थान रेडक्लिफ ब्राउन प्रदान करते हैं। अगला है, संरचनावादी, किस संरचनावादी ने भूत व जादू विधा को संरचना के तत्वों में सम्मिलित किया है? रेडक्लिफ ब्राउन, मर्टन, मैनहीम, चिन्सबर्ग। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ब्राउन ने जादू और भूत को विद्या की संरचना में शामिल किया है। ब्राउन के अनुसार सामाजिक संरचना का स्वरूप है आंतरिक, बाह्य, मूर्त या अमूर्त। तो ब्राउन के अनुसार सामाजिक संरचना का जो स्वरूप है वह अमूर्त है। अगला है, सामाजिक संरचना के प्रकार के से निर्माण किया जाता है, सॉरी, सामाजिक संरचना प्रकार से संबंधित किया है नॉडेल ने, ब्राउन ने, मैलिनोवस्की ने या इनमें से कोई नहीं। तो सामाजिक संरचना के प्रकार से संबंधित किया है ब्राउन ने। अगला, रेडक्लिफ ब्राउन की सामाजिक संरचना की अवधारणा आधारित है समाज पर, आदिम समाज पर, आधुनिक समाज पर, मध्यकालीन समाज पे। तो ब्राउन के अनुसार सामाजिक संरचना जो उनका आधारित था तो उन्होंने आदिम समाज का अध्ययन करके सामाजिक संरचना की व्याख्या की है। अगला है, ब्राउन का प्रकार्यवादी सिद्धांत आधारित है सरलता से जटिलता की ओर, जटिलता से सरलता की ओर, सरलता से की दिशा में, न्यूनता की दिशा में। तो इसका राइट आंसर ये हो जाएगा सरलता से जटिलता की ओर। अगला है, प्रमुख संरचनावादी विद्वान थे Radcliffe Brown, Nodell, Anthony Giddens या सभी। तो यह सभी संरचनावादी वैज्ञानिक आर्थिक समाजशास्त्री थे। किसने, किसके अनुसार सामाजिक परिवर्तन का संरचना पर प्रभाव नहीं पड़ता है? मर्टन, नॉडेल, गिडिंग्स, ब्राउन। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा कि ब्राउन के अनुसार सामाजिक परिवर्तन का संरचना पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। सामाजिक संरचना है समाज का अध्ययन, समुदाय का अध्ययन, समाज के तत्वों व इकाइयों का अध्ययन, समूहों का अध्ययन। तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा समाज के तत्वों व इकाइयों का अध्ययन जिससे समाज मिलकर बना हुआ है। रेडक्लिफ ब्राउन के अनुसार सामाजिक संरचना है एक व्यवस्था, क्रिया प्रणाली, एक वास्तविकता या अनवरत गतिशीलता। तो रेडक्लिफ ब्राउन के अनुसार जो इन्होंने संरचना के माना है कि उसमें गतिशीलता नहीं होती, अनवरत गतिशीलता। अगला, सामाजिक संरचना की अवधारणा में किसने श्रम विभाजन को सम्मिलित किया है? रेडक्लिफ ब्राउन, मैलिनोवस्की, मर्टन या नॉडेल। तो सामाजिक संरचना की अवधारणा में श्रम विभाजन को सम्मिलित किया है रेडक्लिफ ब्राउन। किसने संरचना के आंतरिक व बाह्य समूह पर ध्यान केंद्रित किया है? गिडिंग्स, ब्राउन, नॉडेल, मैकाइवर। तो आंतरिक एवं बाह्य संरचना की बात कौन करते हैं?
तो यहाँ पे रेडक्लिफ ब्राउन राइट आंसर हो जाएगा। अगला, समाज, ब्राउन के अनुसार सामाजिक संरचना की विशेषता नहीं है। तो अमूर्त स्वरूप, निरंतरता व अस्थायित्व, गतिशीलता तो पाई जाती है लेकिन परिवर्तन नहीं पाया जाता है, और स्थानीय आयाम। तो जो अकार्य की अवधारणा है वह मर्टन से संबंधित है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी। अगला, बाध्यात्मकता की अवधारणा संबंधित है रेडक्लिफ ब्राउन से, दुर्खीम से, गिडिंग से, मैलिनोवस्की से। संरचना में बाध्यात्मकता जो है गिडिंग से संबंधित है। तो गिडिंग्स के अनुसार बाध्यमूलक के साथ भी समय मूलक, परिस्थिति मूलक, सहायता मूलक या औचित्य मूलक। तो बाध्यता मूलक के साथ सहायता मूलक भी संरचना में शामिल होता है। अगला, किस संरचनावादी विद्वान ने संरचना की अवधारणा में द्विविभाजनता को सम्मिलित किया है? तो द्विविभाजनता को सम्मिलित करने वाले विज्ञान थे एंथनी गिडिंग्स, दुर्खीम, मैकाइबर या मर्टन। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वह एंथनी गिडिंग्स है, जिन्होंने संरचना की अवधारणा में द्विभाजनता को शामिल किया है। गिडिंग्स के अनुसार संरचना साधन और संरचना है एक तत्व, द्विभाजनता या त्रिस्तर या अन्यता। तो इसका राइट आंसर भी हो जाएगा द्विभाजनता या इसे द्वैतवाद, द्वैतवाद भी कहते हैं। तो क्रिया और संरचना के संदर्भ में किस व्यवस्था को गिडिंग्स ने महत्व दिया है? सामाजिक क्रिया को, सामाजिक घटना को, सामाजिक नियम को, सामाजिक रीतियों को। तो क्रिया और संरचना के संदर्भ में सामाजिक रीतियों को गिडिंग्स महत्व देते हैं। गिडिंग्स हैं अर्थशास्त्री, प्रकार्यवादी, संरचनावादी या संघर्षवादी। तो इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, संरचनावादी। संरचना की द्वैतता का प्रत्यय संबंध है। तो द्वैतता का प्रत्यय संबंध है द्वैतवाद या द्वैतता वह एंथनी गिडिंग्स से संबंधित। अगला, नॉडेल के अनुसार सामाजिक संरचना के अगर यह द्वैतवाद ना होकर डुअलिटी होगी तो यहाँ पे जो है राइट आंसर होगा एस एफ नॉडेल। अगर डुअलिटी शब्द द्वैतता, तो डुअलिटी संरचना की जो द्वैतता है वह नॉडेल से है, और द्वैतवाद जो है द्वैतवाद जो है वह गिडिंग से संबंधित। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वह नॉडेल होगा, डुअलिटी। अगला है नॉडेल के अनुसार सामाजिक संरचना के तत्व हैं। तो नॉडेल ने तीन प्रकार के सामाजिक संरचना के तत्वों की चर्चा की है। अगला है सामाजिक संरचना के तत्व में नॉडेल ने शामिल किया है व्यक्तियों के समूह को, व्यक्तियों की प्रक्रियाओं को या व्यक्तियों के व्यवहारों को। तो संरचना जो है नॉडेल सामाजिक संरचना को मूर्त मानते हैं, तो इन्होंने व्यक्तियों के समूह की चर्चा की है। अगला, नॉडेल के अनुसार प्रतिमान व अभिव्यक्ति है समाज, समुदाय, समिति या संरचना। तो नॉडेल के अनुसार जो प्रतिमान होते हैं वह संरचना के अंग होते हैं। अगला, नॉडेल के अनुसार भूमिका का निर्माण होता है सामाजिक क्रिया से, अंतःक्रिया से, प्रक्रिया से या सामाजिक रीतियों से। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, अंतःक्रिया से। अगला है, नॉडेल ने समाज की संरचना में महत्व दिया है मानव क्रियाओं को, मानव जीवन को, रीति रिवाज को, मानव व्यवहार को। तो नॉडेल ने मानव कहा गया मानव व्यवहार को महत्व दिया है। अगला, नॉडेल ने सामाजिक संरचना में महत्वपूर्ण स्थान दिया है। तो नॉडेल की जो सामाजिक संरचना की बाध्यता करते हैं भूमिका के अनुसार, अर्थात मानव की कुछ भूमिका होते हैं, उस आधार पर सामाजिक संरचना की व्याख्या की है। संरचनावादी परिप्रेक्ष्य में किस समाजशास्त्री ने सामाजिक संरचना को अमूर्त बताया है? तो सामाजिक संरचना को अमूर्त किसने बताया है? तो सामाजिक संरचना को अमूर्त किसने बताया? ब्राउन ने। और नॉडेल क्या करते हैं? मूर्त मानते हैं, क्योंकि यह इन्होंने सामाजिक समूह को जो है वह व्यक्तियों के समूह के रूप में या समूह में भूमिकाओं के निर्माण के रूप में बात की है, तो इन्होंने मूर्त की चर्चा की है। नॉडेल के परिप्रेक्ष्य में संरचना है समाज में पाई जाने वाली व्यवस्था, समाज में पाई जाने वाली क्रमबद्धता, मानव व्यवहार की व्यवस्था क्रमबद्धता। तो इन्होंने कहा मानव व्यवहार की व्यवस्था व क्रमबद्धता सामाजिक संरचना के परिप्रेक्ष्य में सही है। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन हमारा डाउटफुल लगा है कि नॉडेल जो है सामाजिक संरचना को अमूर्त मानते हैं क्योंकि यह भूमिका के रूप में देते देखते हैं। और इसके पहले जो क्वेश्चन हमने कहा कि सामाजिक व्यवहार, हाँ, व्यक्तियों के समूह के रूप में न करके व्यक्तियों के व्यवहार के रूप में यहाँ पे आंसर सही होगा। सामाजिक संरचना के तत्व में नॉडेल ने व्यक्तियों के व्यवहार अर्थात भूमिका, भूमिका को सम्मिलित किया है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? व्यक्तियों के व्यवहार को। तो यहाँ पे हो जाएगा सामाजिक संरचना को अमूर्त मानते हैं नॉडेल, ब्राउन भी मानते हैं, नॉडेल भी मानते हैं। अगला, नॉडेल के परिप्रेक्ष्य में संरचना है मानव व्यवहार की व्यवस्था व क्रमबद्धता। अगला, मिथकों की व्याख्या का संबंध है। तो मिथकों की व्याख्या कौन करता है? तो मिथकों की जो व्याख्या करते हैं वह लेवी स्ट्रास करते हैं। अगला है, स्ट्रास ने संरचनावादी अध्ययन में शामिल किया है जाति व्यवस्था, वर्ण व्यवस्था, नातेदारी व्यवस्था या वर्ग व्यवस्था। तो इन्होंने नातेदारी व्यवस्था की चर्चा की है। अगला है, स्ट्रास ने मिथकों के विषय में शामिल किया है। तो मिथकों के विषय में स्ट्रास क्या शामिल करते हैं? विभिन्न प्रकार की कहानियाँ, प्राचीन ज्ञान, रीति रिवाज या लोकगीत। तो जो है मिथकों के विषय में जो है विभिन्न प्रकार की कहानियों की चर्चा लेवी स्ट्रास करते हैं। अगला है, स्ट्रास के अनुसार दैनिक जीवन की उपलब्धता है सामाजिक क्रियाओं से, बौद्धिक क्रियाओं से, यहाँ पे है सांस्कृतिक, सांस्कृतिक क्रियाओं से या नैतिक क्रियाओं से। तो स्ट्रास के अनुसार जो है दैनिक जीवन की उपलब्धता होती है बौद्धिक क्रियाओं से। तो आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।